हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में कुछ और क्वेश्चंस देखेंगे हम लोग। अब देखो, इस बार मैं सारे अच्छे से रिवाइज करवा दूंगा कि अगर यह टेबल याद नहीं है, यह टेबल अगर पूरी की पूरी याद नहीं है तो शुरू के दो वैल्यू से हमारा काम कैसे हो जाएगा, इतना तक हमें याद रखना है, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए इस टेबल को सामने रख के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। याद करने की जहां तक बात है मैं दिखा दूंगा, इस दोनों से हमें आगे का सारा काम हो जाएगा। पहला क्वेश्चन है two tan thirty degree one plus tan square thirty degree. तो मैंने बोला है sine thirty is equal to one by two होता है, यह याद रखना है। साइन थर्टी अगर वन बाई टू हो गया तो कॉस थर्टी डिग्री क्या हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू। क्योंकि हम लोग देख चुके हैं हमारे पास कितने नंबर्स आने हैं, वन टू स्क्वायर रूट टू और स्क्वायर रूट थ्री, सिर्फ ये चार नंबर्स आने वाले हैं। हमने बात की थी ये कि हम लोग को ट्रिग्नो में इस टाइप की टेबल में सिर्फ इसी चार नंबर से काम करना है। जीरो है, जीरो को चलो एक्स्ट्रा मान सकते हो, तो जनरली इसी चार नंबर से काम करना है। उसमें से भी स्क्वायर रूट टू जो है ये स्पेशल केस है जो सिर्फ 45 डिग्री एंगल में आता है, तो इसी तीन नंबर से काम करना है, ठीक है ना। तो मैं स्क्वायर रूट टू को भी हटा देता हूँ, हमें सिर्फ इसी तीन नंबर से ही काम करना है, ये तो याद है ही। अब साइन जब वन बाई टू हो गया है तो कॉस पे तो square root three by two ही होगा ना, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। साइन और कॉस जब मिल गया तो टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू मिल गई one by square root three, one by square root three tan thirty degree की वैल्यू मिल गई। अब हमारा काम हो गया, two divide by square root three divide by okay okay okay, इसको नंबर नहीं चाहिए हमें, वन प्लस वन बाई थ्री, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आंसर में हमें ये सब दिया गया है, इस तरह का एक नंबर नहीं है, तो ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करके वापस एक नंबर में कन्वर्ट कर देंगे। न्यूमरेटर में है two by square root three, denominator में है three plus one four divide by three. Square root three से डिनोमिनेटर कटेगा, यहाँ स्क्वायर रूट थ्री बच जाएगा, ये टू कटेगा, यहाँ पे टू बच जाएगा। तो क्या मिल गया हमारे पास, square root three by two. Square root three by two ये क्या है, कॉस थर्टी डिग्री का उल्टा है, ये है ना, क्या है ये, सेक थर्टी डिग्री, ये नहीं है ऑप्शन में, कोई बात नहीं है। Sine sixty degree, sine sixty degree square root three by two ही होगा ना, साइन सिक्सटी डिग्री भी square root three by two होगा। ओके, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक और इंटरेस्टिंग तरीका हम लोग थोड़ी देर बाद सीखेंगे अच्छे से। चलो शॉर्ट में मैं एक बार बता ही देता हूँ। ये सब करने की बजाय हम लोग क्या कर सकते हैं, tan को sine theta by cos theta लिख देंगे, तो two sine thirty degree divide by cos thirty degree, और डिनोमिनेटर में क्या है, one plus sine square thirty degree divide by cos square thirty degree. ये सब चीज़ और आगे पढ़ेंगे, अगर नहीं समझ में आ रहा है अभी तो घबराना नहीं बिल्कुल। इस टॉपिक को ख़त्म करने के बाद ये सारी चीज़ें आने वाली हैं। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा, two sine thirty degree divide by cos thirty degree, और डिनोमिनेटर में क्या है, cos square thirty degree plus sine square thirty degree divide by cos thirty degree. ठीक है, ये कॉस खत्म होगा, इसका स्क्वायर खत्म हो जाएगा, हमें क्या मिल गया, two sine thirty degree cos thirty degree divide by one. Sine square thirty degree plus cos square thirty degree मैंने दिखाया था, वन आता है, याद है तो ठीक है, नहीं है तो फिर से बाद में आएगा, फिर से बाद में आएगा। अब टू साइन थर्टी डिग्री और कॉस थर्टी डिग्री की वैल्यू डाल दो, two into one by two into square root three by two. ये टू और टू कैंसिल हो गया, square root three by two क्या होता है, साइन सिक्सटी डिग्री होता है। ठीक है, क्वेश्चन टू पे आए, कॉम्प्लेक्स हो गया क्वेश्चन नंबर वन। हाँ, लगता है सबसे कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन इस चारों में वही था। क्वेश्चन टू देखो, one minus tan square forty five degree divide by one plus tan square forty five degree. Tan forty five degree याद है ना? टेन फोर्टी फाइव डिग्री याद नहीं होगा तो ये क्वेश्चन नहीं बनेगा। टेन फोर्टी फाइव डिग्री वन होता है, याद नहीं है तो बना लो एक isosceles triangle, this side is equal to this side, ये हाइपोटेन्यूज होगा। तो टेन क्या होता है, this side upon this side, one. Tan square forty five degree one होगा, one minus tan square forty five degree zero हो जाएगा। सिंपल है। क्वेश्चन थ्री पे आते हैं। Sine two A is equal to two sine A is true when A is equal to. अब देखो यहाँ पे साइन टू ए और टू टाइम्स साइन ए, जो हमारे पास वैल्यूज थी, एकदम गेस मारो अब सीधा सीधा, जो हमारे पास वैल्यूज थी उसमें से यह कब हो सकता है। जैसे साइन ए अगर हाफ हो, साइन ए थोड़ी देर के लिए मान लो हाफ है, तो साइन टू ए हमें क्या चाहिए, is equal to two into half is equal to one, है ना। ऐसा कुछ चाहिए हम लोग को। ऐसा कब होगा, <clears throat> कब होगा? इस सारे ऑप्शंस पे कहीं पे सेट करने की कोशिश करो। साइन, साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू करेंगे तो हाफ, साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू हाफ करेंगे। यहाँ पे अगर साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू हाफ होती है तो टू टाइम्स साइन ए कितना होगा, वन, मतलब sine sixty degree is equal to one होना चाहिए, जो कि नहीं होता है, नहीं होता, यह नहीं होगा ऑप्शन। 45 डिग्री में बात करेंगे तो 45 डिग्री में साइन की value one by square root two होती है, इसको टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये वन से तो ज़्यादा बड़ा हो गया, यह भी नहीं होगा। साइन सिक्सटी डिग्री की बात करेंगे तो ये होता है square root three by two, इसको यदि टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो यह भी वन से बड़ा हो गया स्क्वायर रूट थ्री, यह भी नहीं हो सकता है। तो देखो अब नहीं पता है, कुछ भी नहीं पता है, तो थोड़ा सा लग रहा है ना हिंट कि इस तरह का होना चाहिए, है ना। अभी क्वेश्चन नहीं पता है मान लो हमें, लेकिन फिर भी अंदाज लग रहा है कि ये भी नहीं होगा, यह भी नहीं होगा, यह भी नहीं होगा, तो यह होना चाहिए। अगर एग्जाम में आ गया तब तो मार देना इसको, और यदि समझने की बात है तो अभी समझा देता हूँ मैं। देखो अब इसका क्लीन कर दिया जाए एक बार फिर से। साइन जीरो क्या होता है, ए is equal to zero मान लो हम। साइन जीरो डिग्री क्या होता है, zero. Sine two into zero degree क्या होगा, ए भी जीरो हो जाएगा, होगा। तो टू साइन ए कितना होगा, zero into two is equal to zero, और साइन टू ए क्या होगा, जीरो। तो ए की वैल्यू जब जीरो डिग्री होगी तब यह सेटिस्फाई हो गया कंडीशन हमारा, हुआ ऑप्शन ए। और चौथा क्वेश्चन देखो, last question, two tan thirty degree divide by one minus tan square thirty degree. Thirty degree के लिए भी हमें साइन और कॉस चाहिए। साइन थर्टी डिग्री मैंने बता दिया है वन बाई टू जो याद रहना है। कॉस थर्टी डिग्री जो याद नहीं भी हो तो निकाल देना है square root three by two. यहाँ से टेन थर्टी डिग्री क्या मिल जाएगा, one by square root three. बस अब यहाँ से सॉल्व कर दो, two into one by square root three divide by one minus one by three, क्या आ गया, two divide by square root three divide by three minus one two by three, two two cancel हो गया, three square root three, three by square root three that is equal to square root three. यह क्या होता है, यह टेन सिक्सटी डिग्री होता है। <coughs> आ गया, आ गया।
चलो ये चारों क्वेश्चंस तो हो गए। क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If a plus b is equal, tan a plus b is square root 3, tan a minus b is 1 minus square root 3, ये, ये जो भी दिया है, फाइंड a and b। तो अब देखो tan a plus b is equal to square root 3, tan की वैल्यू चाहिए अब हमें। साइन, tan 30 डिग्री कितना याद आ रहा है, 1 बाई स्क्वायर रूट थ्री होता है tan 30 डिग्री। अभी जैसे बताया था बिल्कुल वैसे ही कैलकुलेट कर देना है। tan 60 डिग्री क्या होता है, स्क्वायर रूट थ्री होता है। <clears throat> तो आ गया tan a plus b is equal to square root three, यानी कि a plus b is equal to 60 degrees और a minus b is equal tan one by square root three यहाँ पे है, देख रहे हो, tan 30 degree is equal to one by square root three, tan a minus b is equal to one by square root three, यानी कि a minus b is equal to 30 degrees. अब सॉल्व कर दो ना, a की वैल्यू आ गई 45 डिग्री और b की वैल्यू 15 डिग्रीज आ गई, कोई मुश्किल नहीं था। क्वेश्चन 4 देखते हैं। State whether the following are true or false, justify your answer. Sin A plus B is equal to sin A plus sin B. ऐसा होता है क्या? ऐसा होता है क्या? नहीं होता है ना। 5 into x plus y लिखते थे हम लोग तो इसको 5x plus 5y लिख दिया जाता था, ऐसा एल्जेब्रा में होता था। पर Trigonometry में जब sin x plus y निकालना है तो यह तो ऐसा नहीं हो सकता है ना, sin x plus sin y नहीं हो सकता है। हो सकता है ऐसा क्या? नहीं हो सकता है, बिल्कुल नहीं हो सकता है। अगर डाउट है तो चेक कर लो। मान लो x is equal to 45 degree, y is equal to 45 degree, sin 90 degree कितना होता है? 0, और sin x कितना होगा? 1 by square root two, sin y भी 1 बाई स्क्वायर रूट टू होगा। 1 by square root two plus 1 by square root two मिलकर 0 हो सकता है कभी? नहीं हो सकता है। कभी भी किसी भी वैल्यू से चेक कर सकते हो, फॉल्स है ये। <clears throat> क्वेश्चन 2 देखो, the value of sine theta increases as theta increases. ऐसा होता है क्या? होता है ऐसा? Sine 0 is equal to 0 होता है, yes. Sine 30 degree is equal to 1 by two होता है। Sine 45 degree is equal to 1 by square root two होता है। Sine 60 degree is equal to square root three by two होता है, तो बढ़ रहा है ये, तो sine 90 degree is equal to 1 होता है, तो 0 से 1 तक बढ़ रहा है।
जैसे जैसे थीटा बढ़ रहा है साइन थीटा की वैल्यू बढ़ रही है। Yes, this is true up to 90 degrees only. The value of cos theta increases as theta increases. ये होता है क्या? चलो चेक कर लेते हैं इसी तरीके से। Cos zero is equal to one होता था, cos 30 degrees is equal to square root three by two होता था, cos 45 degrees is equal to one by square root two होता था, cos 60 degrees is equal to half होता है और cos 90 degree 0। तो डिक्रीज हो रहा है, cos theta increases as theta increases, false, इसका उल्टा हो रहा है। Sin theta is equal to cos theta for all values of theta, ये तो फॉल्स है ही। अभी अभी हमने देखा है 45 डिग्रीज के लिए होता है sin theta is equal to cos theta is equal to one by square root two, लेकिन बाकी वैल्यूज के लिए नहीं होता है। Cot A is not defined for A is equal to 90 degree, ये चेक कर दो। कॉट ए मान लिया मैंने, याद नहीं है, मैं मान के ही चलता हूँ। कॉट ए क्या होगा? Cos zero degree divide by sine zero degree. Cos zero degree क्या होता है? Zero divide by one is equal to zero. उल्टा लिख दिया ना मैंने। कॉस जीरो डिग्री वन होता है, sine zero is zero is equal to not defined. True है या ट्रू? सिंपल। अब आता है हमारा अगला topic, trigonometric ratios of complementary angle. सबसे पहले तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होता क्या है? राइट एंगल ट्रायंगल बना दो, Trigonometry चैप्टर में है तो राइट एंगल ट्रायंगल ही बनानी है और कुछ भी नहीं बनाना है। इसमें एंगल ए, बी और सी, तो angle A plus angle C कितना होगा? 90 डिग्री होगा, 90 डिग्री होगा, यानी कि these two angles is are complementary angles, A plus C are complementary angles. ठीक है, यह हमारा हाइपोटेन्यूज है। थोड़ी देर के लिए मान लो इस साइड की लेंथ ए है और इस साइड लेंथ की लेंथ बी है। अब साइन ए निकालेंगे तो क्या होगा? परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज, ए के लिए परपेंडिकुलर बी है, बी डिवाइड बाय हाइपोटेन्यूज। और कॉस ए निकालेंगे तो Base by hypotenuse, A divide by H आएगा इस तरह से। अब यहाँ पे देखो अगर साइन सी निकाल दें तो क्या होता है, सी की बात करेंगे, साइन परपेंडिकुलर यहाँ पे क्या है, ए, ए बाय हाइपोटेन्यूज, और कॉस सी निकालेंगे तो बी बाय हाइपोटेन्यूज। तो हमने क्या देखा, sine A is equal to cos C हो रहा है। ये देखो साइन ए यहाँ है, कॉस सी यहाँ पे है, दोनों बराबर हो रहे हैं। तो वो हम लोग लिख सकते हैं sine A is equal to cos 90 degree minus A, और ठीक इसी तरीके से लिख सकते हैं cos A is equal to sine 90 degree minus A लिख सकते हैं ना, क्योंकि एंगल सी की वैल्यू यहाँ से आ रही है ना, C is equal to 90 minus A, 90 minus A. तो क्या देखा हमने, साइन कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हो तो साइन की वैल्यू, ये साइन जो आता है ये कोसाइन में बदल जाता है, कोसाइन जो होता है वो साइन में बदल जाता है। साइन का कोसाइन, कोसाइन का साइन, साइन का कोसाइन, कोसाइन का साइन, मतलब ये को जो है ना, को मतलब कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का ही को आता है। यहाँ पे हमने क्या क्या रेशियोज देखे हैं, देखो फिर से एक, हमने रेशियोज देखे हैं साइन, कोसाइन, और क्या दिखा है, sec, cosecant, cosec, tan, cot. सब में देख रहे हो को आ रहा है, को कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का को। तो साइन और कॉस को हमने वेरीफाई कर लिया, साइन का कॉस हो जाता है तो सेक क्या होता है, <clears throat> sign का तो रेसिप्रोकल होता है कॉसेक ना, cosec A is equal to one by sine A होता है। तो और कोसेक सी लिखेंगे, <clears throat> cosec नहीं सेक की हमें जरूरत है, sec A is equal to one by cos A है ना। देखो यहाँ पे देखो, अब ट्रायंगल की हमें कोई जरूरत ही नहीं पड़ेगी। Cosec A is equal to one by sine A is equal to one by cos A लिख सकते हैं, और कॉस ए का फिर से रेसिप्रोकल लेना है तो ये क्या हो जाएगा, सेक सी सी सी। कॉम्प्लीमेंट्री में चेंज किया तो यहाँ पे सी आ गया, फिर इसका रेसिप्रोकल ले लिया तो सी आ गया। Cosec A is equal to sec C, और यहाँ पे क्या आ जाएगा one by sine C is equal to cosec A C.
तो सेक का कोसेक में कन्वर्ट हो जाता है, कोसेक कोसेक सेक में कन्वर्ट होता है, सेक कोसेक में कन्वर्ट होता है। और बिल्कुल इसी तरह से टैन और कॉट भी होता है, उसको भी बताना है, कोई जरूरत नहीं है उसको बताने की। तो, तो हम लोग क्या दिखा, sine A is equal to cos 90 degree minus A, sec A is equal to cosec 90 degree minus A और tan A is equal to cot 90 degree minus A. Complementary angles आ गए, आ गए ना। अब देखो अगर यहाँ पे मेरे को cos 90 डिग्री माइनस ए दिया है तो इसको साइन में कन्वर्ट करना है, तो साइन के लिए 90 degree minus 90 degree minus A लिख सकता हूँ ना। ये पूरा का पूरा 90 से माइनस कर दिया, 90 से पूरे को माइनस कर दिया, क्या आ गया, sine 90 degree minus 90 degree plus A, A 90 90 cancel, sine A. ठीक है, ठीक है, समझ में आ रहा है। साइन का कोसाइन हो जाता है, कोसाइन का साइन होता है, बस ये याद रखना है। को ऐड होगा या सब्ट्रैक्ट होगा। साइन को कन्वर्ट करना है कॉम्प्लीमेंट्री में तो या तो को ऐड होगा, सेक को करना है तो को ऐड होगा, टैन को करना है तो को ऐड होगा, और यदि को पहले से लगा हुआ है तो वो गायब हो जाएगा, है ना। रेसिप्रोकल एक्स का अगर निकालते हैं तो क्या आता है, वन बाई एक्स, और वन बाई एक्स का रेसिप्रोकल निकालते हैं तो क्या आता है, एक्स वापस आ जाता है। वही चीज है। साइन का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल निकालना है तो वो कॉस हो जाएगा, कॉस का फिर से कॉम्प्लीमेंट्री निकालना है तो फिर से साइन हो जाएगा, है ना। इक्वल टू साइन ए फिर से लिख सकते हैं यहाँ पे, इक्वल टू सेक ए फिर से आ जाएगा। ये तो सेम है ही ना। बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? चलो प्रैक्टिस से धीरे धीरे आ जाएगा सब कुछ। ओके, इस वीडियो को स्टॉप करता हूँ।